क्यों मनाते हैं आखिरकार हम लोग 21 मई को national anti terrorism day? Any idea? Any idea? कहानी समझाऊं या डेट बता दूं? बताओ क्या चाहते हो? कहानी समझाऊं या डेट बता दूं और आगे बढ़ूं? What do you think, what should I do? How many of you do not know कि राजीव गांधी जी के साथ में क्या हुआ था? कहानी, अरे अच्छा <laughs> ठीक है, कहानी, ओके जी, चलिए तो फिर सुनते हैं कहानी। आओ बालक कहानी सुनते हैं। देखो फिर हुआ क्या था, बात है 21 मई 1991 की। राजीव गांधी जी एक सभा कर रहे होते हैं तमिलनाडु में और एक औरत आती है, धानु नाम होता है उसका, धानु आती है और धानु झुकती है पैर छूने के लिए और धानु की बॉडी पर एक बम बंधा होता है और धानु खुद को चीथड़ों में उड़ा लेती है और उसी के साथ राजीव गांधी भी उड़ जाते हैं चीथड़ों में। और 14 और लोग जो राजीव गांधी के आसपास, ये बम इतना भयानक था कि 14 और लोग जो इसके आसपास खड़े हुए थे ये सब भी फट जाते हैं, डिस्ट्रॉय मतलब मर जाते हैं, सब फट जाते हैं, लोगों के चीथड़े नहीं मिलते। ये 21 मई 1991 को हुआ था और इसीलिए इस दिन हम लोग anti terrorism day मनाते हैं। लेकिन प्रश्न ये आता है कि आखिर वो धानु थी कौन, राजीव गांधी को क्यों मारना चाहती थी? उत्तर उसका ये है, राजीव गांधी का एक स्टेप गलत हो गया। 1987 में राजीव गांधी ने कुछ फोर्सेस को श्रीलंका भेज दिया, इंडियन पीस कीपिंग फोर्सेस को श्रीलंका भेजा, जिस कारण से धानु नाराज थी। धानु नाराज क्यों थी इंडियन पीस कीपिंग फोर्सेस से, इसको भी समझते हैं। देखिए इसके लिए हमें थोड़ा सा ना इंडिया से थोड़ा हट के हमें श्रीलंका चलना पड़ेगा। चलने को तैयार है? चले श्रीलंका, रेडी? चलिए आइए, देखिएगा तो श्रीलंका चलते हैं। श्रीलंका की अगर आप बात देखें, थोड़ा सा और पहले चलते हैं, यहां भी रायता अंग्रेजों ने फैलाया हुआ है। कहानी ये आती है कि अंग्रेज क्या करते थे श्रीलंका को रूल करने के लिए। श्रीलंका में दो प्रकार के देखो लोग रहते हैं, 20% लोग रहते हैं वहां पर जो तमिल्स होते हैं और 70% लोग हैं वहां पर सिन्हलीज हैं। तो 20% तमिल्स हैं, ये बाय एथनिसिटी हिंदूज होते हैं, और जो सिन्हलीज लोग होते हैं वो बाय एथनिसिटी बुद्धिज्म होते हैं। मतलब मेजॉरिटी बुद्धिज्म रहता है वहां पर, 20% हिंदूज रहते हैं वहां पर, 10% बाकी की जातियां रहती हैं वहां पर, बाकी के धर्म रहते हैं वहां पर। अब क्या होता है, अंग्रेज क्या करते हैं कि क्योंकि जो तमिलियंस होते हैं उनकी अंग्रेजी ज्यादा बेहतर हुआ करती थी। रीजन ये है कि बहुत टाइम तक अंग्रेज जो है वो श्रीलंका बाद में आए हैं, लेकिन मद्रास उन्होंने बहुत पहले कैप्चर कर लिया था, तो मद्रास में इंग्लिश एजुकेशन पहले से वहां पर पॉपुलर हो रही थी। इस कारण से तमिलियंस की अंग्रेजी वैसे भी अच्छी होती थी। तो जब अंग्रेजों ने श्रीलंका को कैप्चर किया तो तमिलियंस को उन्होंने श्रीलंका में ला करके अच्छी बड़ी की पोजीशंस पे रखा। मतलब बड़े साहब जो हुआ करते थे वो तमिलियंस हुआ करते थे और उनके नीचे नेटिव सिन्हलीज हुआ करते थे, माने जो उसी देश के रहने वाले हैं वो उनके नीचे होते थे, और तमिलियंस जो मतलब जो माइनॉरिटीज हैं वो उनके ऊपर रूल करती थी। ये बात सिन्हलीज को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी कि ये तो माइनॉरिटी में है फिर भी हमारे ऊपर क्यों रूल कर रहे हैं। जब तक अंग्रेज रहे तब तक इसका कुछ सोल्यूशन नहीं हो सका।
लेकिन उसके बाद क्या होता है 1960s में आकर के जब इलेक्शंस होते हैं, इलेक्शन ज़ाहिर सी बात है मेजॉरिटी पार्टी जीतेगी। तो मेजॉरिटी क्योंकि किसकी थी? मेजॉरिटी सिन्हलीज की थी, इसीलिए अब जो सरकार आती है वो सिन्हलीज की सरकार आती है। अब जब अब ये घर दोनों लोगों का था, तमिल्स का भी था और सिन्हलीज का भी था। जो सरकार आएगी वो किसकी आएगी आप बताइएगा। 70% श्रीलंका में सिन्हलीज रहते हैं। तो अब जो सरकार बनेगी वो सरकार किसकी बनेगी अगर देश में इलेक्शंस होंगे? अब जो देश में इलेक्शंस होंगे, अब जो सरकार बनेगी वो सिन्हलीज की सरकार बनेगी। ये सिन्हलीज की सरकार अब पकड़ पकड़ के तमिलियंस को अपनी पोस्ट से हटा रही थी और की पोजीशंस को आ रही, की पोजीशंस पे कौन आ रहे थे? सिन्हलीज। वो कहना था कि भाई हम इतने सालों से हमारा दमन हुआ जबकि हम तो मेजॉरिटी हैं, तो मेजॉरिटी लोगों को ही सरकार में भी बैठना चाहिए। और धीमे धीमे जो ये स्ट्रॉन्ग होल्ड तमिलियंस का था ये कम होना शुरू हो जाता है श्रीलंका में। अब इस प्रॉब्लम की वजह से क्या होता है, तमिलियंस के अंदर एक रोष आ जाता है कि हमको जानबूझ के टारगेट किया जा रहा है, क्योंकि हम एक माइनॉरिटी हैं इसलिए हमको जानबूझ के टारगेट किया जा रहा है। जबकि सच्चाई ये थी कि डेढ़ सौ साल तक की ब्रिटिशर्स ने तमिलियंस को राज कराया था बिकॉज उनको इंग्लिश अच्छी आती थी। अब यहां से मामला उल्टा होता है। अब तमिलियंस और सिन्हलीज के बीच में काफी स्ट्रॉन्ग फाइट, फाइट का काफी दो दो गुट बन जाते हैं, एक तमिलियंस का गुट और एक सिन्हलीज का गुट। अच्छा, अब क्या होता है, एक एक यूथ एक ग्रुप बना लेती है। जैसे आपको याद होगा इंडिया में यूथ ने आजादी के टाइम पर कई सारे ग्रुप्स बनाए थे, ऐसे ही तमिलनाडु में भी क्या होता है, नॉर्थ तमिलनाडु और ईस्ट तमिलनाडु में ज्यादा तमिलियंस रहते हैं। तो वो बना ले, वो कहते हैं कि ऐसा है हमको एक अलग अपना स्टेट ही चाहिए पूरा, और उसका नाम होता है तमिल एलम। कहते हैं हमको तुम्हारे साथ रहना ही नहीं है, हमको जाफना वाफना पूरा एरिया, जाफना वाला पूरा एरिया अलग करना है और ये पूरा स्टेट हमारा अलग रहेगा और उसका नाम होगा तमिल एलम। और ये तमिल एलम, जैसे हमारे वहां बात आती है ना, जम्मू कश्मीर को अलग करेंगे हम, पंजाब को अलग करें, खालिस्तान बना देंगे, ऐसे ही वहां पर भी शुरू हो गया कि हम तमिल, हम तमिलियंस के लिए एक अलग स्टेट पूरा बना लेंगे, उसको तमिल एलम बोलेंगे। और यहीं से बात आती है, आप में से कितने लोगों ने लिट्टे का नाम सुना है? L double T E. लिट्टे क्या था? Liberation Tigers of Tamil Eelam. Liberation Tigers माने तमिल एलम को आजाद कराने वाले जो ग्रुप है उसको उसको लिबरेशन टाइगर्स बोला। ये एक यूथ विंग थी जो बहुत ज्यादा वायलेंट एक्शन में बिलीव करती थी, गोली में बिलीव करती थी। तो L double T E, Liberation Tigers of Tamil Eelam. अब लिट्टे ने क्या किया, लिट्टे को सपोर्ट नहीं मिलता था, लिट्टे एक लोकल ग्रुप था, लिट्टे को कोई भी तमिलियंस का सपोर्ट नहीं था। तमिलियंस का कहना था नहीं ऐसा गोली वोली नहीं चलाएंगे, वो ठीक नहीं है, ऐसा वायलेंट नहीं होंगे। बट 1983 में क्या होता है, एक बहुत ही पूरे देश में वहां पर इसको ब्लू जुलाई करके एक इवेंट बोलते हैं, वहां पर पूरे पूरे श्रीलंका में सिन्हलीज और तमिलियंस के बीच में दंगा हो जाता है। ये दंगा इतना भयानक होता है कि तमिलियंस भी बहुत सारे मरते हैं और सिन्हलीज भी मरते हैं। और तमिलियंस को लगता है क्योंकि हमारी संख्या कम थी ना, इसलिए ऊपर हमारे ऊपर अत्याचार करा गया है। और पूरे तमिलियंस फुल फ्लेजेड सपोर्ट एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम लिट्टे था, पूरा सपोर्ट लिट्टे को देना शुरू कर देते हैं। आप समझ रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे जम्मू कश्मीर में हो रहा है कि लोग वहां के ही सपोर्ट करना शुरू कर दिया, बाद में उन्हें पता चला कि वो गलत साइड को सपोर्ट कर रहे थे। तो अभी यहां पर क्या होता है कि वो पूरे, क्योंकि उनके आगे उनको एट्रोसिटी होती है उनके ऊपर, एट्रोसिटी दोनों तरफ हुई थी, लेकिन क्योंकि उनकी संख्या कम थी, सिनलीज की संख्या ज्यादा थी, तो उनकी मृत्यु ज्यादा होती है तमिलियंस की। उनको लगता है हमारा दमन हुआ है। अब वो फुल फ्लेजेडली सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं लिट्टे को। अब लिट्टे जो है वो आतंक मचाना शुरू कर देती है तमिलनाडु में, श्रीलंकन श्रीलंका में। श्रीलंकन सरकार भारत सरकार से मदद की गुहार लगाती है। उस समय प्राइम मिनिस्टर होते हैं राजीव गांधी। 1987 में इंडियन पीस कीपिंग फोर्सेस के नाम से राजीव गांधी इंडियन आर्मी की दो तीन बड़ी टुकड़ियां जो है, कई टुकड़ियां इनफैक्ट, ये भेज देते हैं श्रीलंका में कि वहां पर पीस कीपिंग होगी। पीस कीपिंग कौन, पीस कीपिंग से प्रॉब्लम किसको होगी? लिट्टे को, क्योंकि आर्म्स, गन्स ये सब कौन फैला रहा था? ये लिट्टे फैला रहा था। सरकार किसकी थी? सिनलीज की। तो एक प्रकार से वो टेररिस्ट थे, लिट्टेस जो थे वो टेररिस्ट थे एक प्रकार से। तो अभी क्या हुआ, और उनके जाने से, इंडियन आर्मी के जाने की वजह से इनको प्रॉब्लम होनी शुरू हो गई लिट्टे वालों को। इस बात से ये बहुत नाराज थे कि क्यों आपने हमारे वहां पर ये इंडियन पीस कीपिंग फोर्सेस भेजी, और भेजी किसने थी? राजीव गांधी ने। यही कारण है कि धानु जो एक महिला आई, उसने अपने बॉडी पे एक, वो लिट्टे की महिला थी, वो लिट्टे की सोल्जर थी, उसने अपनी बॉडी पे बॉम्ब बांधा, झुकी और बॉम्ब ब्लास्ट हो गया, और धानु भी उड़ गई और राजीव गांधी भी उड़ गए। बोलो, बढ़िया लगी कहानी, समझ आई सब कुछ अच्छे से? शाबाश। तो ये थी आपकी liberation of Tamil Tigers Eelam LTTE की कहानी कि क्यों उन्होंने राजीव गांधी को मारा। ठीक है, चलिए शाबाश, क्रिस्टल क्लियर है, बहुत अच्छी बात है, नाइस। आइए, तो इसीलिए से उसी दिन से 21 मई 1991 को यह हत्या हुई है। हाँ, <laughs> अच्छा, 21 मई 1991 को यह हत्या हुई है और इसी दिन से फिर हमने इसको नेशनल anti terrorism day के रूप में मनाना शुरू कर दिया है। क्लियर? आओ तो अभी देख देखेंगे यहाँ पर national anti terrorism day is observed the death anniversary of which prime minister of India. कौन से प्राइम मिनिस्टर पे हमने इस चीज को देखा था? बोलिए। प्रभाकरन नाम का जो व्यक्ति, अब आपने नाम ले ही लिया है तो थोड़ा सा बाकी हम वो भी क्लियर कर देते हैं। सो फाइनली क्या हुआ बताता हूं। ये लिट्टे खत्म कब हुआ, आपके मन में एक ये भी बात होगी, ये लिट्टे अभी 2009 में खत्म हुआ है। क्या हुआ 2003 से लेके 2009 तक की, अच्छा इस पूरे का लिट्टे का सरगना कौन था? प्रभाकरन। आपको याद होगा अगर आप फैमिली मैन 2 देखोगे ना, उसमें भी प्रभाकरन की बात करी जा रही है। अगर आप फैमिली मैन 2 देखोगे उसमें भी लिट्टे का, अब आप अब जब आप फैमिली मैन 2 देखोगे ना आपको याद आएगा, अच्छा ओके ये लिट्टे है, ये अपना सपोर्ट मांगने जा रहे हैं अपनी आजादी के लिए, और उसमें भी एक प्रभाकरन नाम का चीफ है। एक्चुअल में लिट्टे का जो चीफ था वो था प्रभाकरन। प्रभाकरन को 2006 में श्रीलंकन सरकार ने अपनी सारी फोर्सेस को उतार दिया कि जाओ जंगलों में घुस जाओ और एक एक लिट्टे वाले व्यक्ति को पकड़ के या तो मारो या सरेंडर करवाओ। और 2009 में प्रभाकरन को मार दिया गया, न्यूट्रलाइज कर दिया गया। जब प्रभाकरन को न्यूट्रलाइज कर दिया तो लिट्टे खत्म हो गया पूरा। ठीक, तो 2009 में ये लिट्टे की कहानी खत्म हुई है।